हेलो दोस्तों आज हम आपको गुड्डु धनुवा सर के डारेक्टर और प्रोडूसर केरेर के बारे में बताएंगे 1992 में राज कनवर की मूवी आई दिवाना इस मूवी के प्रोडूसर थे गुड्डु धनुवा इस मूवी का बजट 3.50 लाक रहा भारत में कमाई 7 करोड सकतलाक हुई पुरू दुनिया में इस मूवी ने 14 करोड कमाई इसके साथ है मूवी सूपर हिट रही गुड्डु धनुवा ने 1994 में आई मूवी एलान से अपने डारेक्टर केरेर की सुरुवात की थी इस मूवी का बजट 2 करोड रहा भारत में कमाई 5 करोड हुई पुरू दुनिया में इस मूवी ने 9 करोड कमाई इसके साथ है मूवी हिट रही 1995 में गुड्डु धनुवा की मूवी आई गुंडा राज इस मूवी का बजट 4 करोड रहा भारत में कमाई 5 करोड हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 8 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी फिलोप रही 1996 में गुब्डु धनुवा की मूवी आई तू चोर में सिपाई इस मूवी का बजट 5 करोड रहा भारत में कमाई 7 करोड हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 11 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी बिलो एवरेज रही 1997 में बुड्डु धनुवा की मूवी आई कफला तून इस मूवी का बजट 5 करोड रहा भारत में कमाई 6 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 10 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी खलोप रही इसी साल डारेक्टर असरानी की उडान मूवी आई इस मूवी के पूडूसर थे कुड्डू धनुवा इस मूवी का बजट 4 करोड रहा भारत में कमाई 1 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 2 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी डियाश्टर रही इसी साल बुड्डू धनुवा की साथवी मूवी आई जिद्दी इस मूवी का बजट 7 करोड रहा भारत में कमाई 18 करोड हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 32 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी सूपर हिट रही 1998 में बुड्डु धनुवा की मूवी आई सलाखें इस मूवी का बजट 9 करोड रहा भारत में कमाई 9 करोड हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 16 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी फिलोप रही सन 2000 में गुब्डु धनुवा की मूवी आई बिच्चू इस मूवी का बजट 7 करोड रहा भारत में कमाई 10 करोड हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 18 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी एवरेज रही 2002 में गुब्डु धनुवा की मूवी आई 23 मार्च 1931 सहीद इस मूवी का बजट 20 करोड रहा भारत में कमाई 7 करोड हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 14 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी डियाश्टर रही दोयार तीन में गुड्डु धनुवा की मूवी आई हवा इस मूवी का बजट 3 करोड रहा भारत में कमाई 3 करोड 75 लाक हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 5 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी बिलो एवरेज रही इसी साल गुड्डु धनुवा की मूवी आई जाल इस मूवी का बजट 12 करोड रहा भारत में कमाई 7 करोड हुई पूर दुनिया में इस मूवी ने 11 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी फिलोप रही 2004 में बुड्डू धनुवा की मूवी आई किस्मत इस मूवी का बजट 7 करोड रहा भारत में कमाई 4 करोड हुई फूर दुनिया में इस मूवी ने 8 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी ड्यास्टर रही 2005 में डारेक्टर आशू उप्तिर्खा की मूवी आई सीसा इस मूवी के प्रोडूसर गुड्डू धनुवा थे इस मूवी का बजट 4 करोड रहा भारत में कमाई 2 करोड हुई फूर दुनिया में इस मूवी ने 4 करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी ड्यास्टर रही इसी साल डारेक्टर अशूविन चौदरी की मूवी आई सिस्कियां इस मूवी के प्रोडूसर थे गुड्डू धनुवा इस मूवी का बजट 2 करोड रहा भारत में कमाई 37 लाक हुई पुर दुनिया में इस मूवी ने 3 पन लाक कमाई इसके साथ हैं मूवी ड्यास्टर रही दोयर साथ में बुड्डू धनुवा की मूवी आई बिग ब्रोडर इस मूवी का बजट 8 करोड रहा भारत में कमाई 4 करोड हुई पुरु दुनिया में इस मूवी ने साथ करोड कमाई इसके साथ हैं मूवी ड्याश्टर रही 2011 में गुड्डु धनुवा की मूवी आई The Line of Punjab इस मूवी ने पुरु दुनिया में कमाई की 5 करोड इसके साथ हैं मूवी फिलोप रही इस ये साल बुड्डु धनुवा की मुवी आई गुलाभी इस मुवी के लिडिकास्ट में बिन आप्टे, पाकी हकडे, सचिन सामिल थे और कलक्षन के साब से यह मुवी द्यास्टर रहे गी दोयार पंद्रे में बुड्डु धनुवा की मूवी आई रमता जोगी इस मूवी के लीड कास्ट में दीपु शिद्दू, रौनिका सिंग, रावुल देय, अनिल गुरोवर सामिल थे इस मूवी का बजट 50 लग रहा, पुर दुनिया में इस मूवी ने 1,65,000 कमाई, इसके साथ हैं मूवी ब्यास्टर रही, दोस्तों आपको गुड्डु धनुवा सर का डारेक्टर और प्रोडूसर केरियर कैसा लगा, और आने वाली वीडियो किस डारेक्टर पर चाहिए, कमे सब्सक्राइब करें, फिलिए दूस्तों थेंक्यू,